Hello everyone, I hope आप सभी की आगामी परीक्षाओं की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, UKPSC as well as UKSSSC की बहुत सारी इंपॉर्टेंट भर्ती परीक्षाएं आपको 2024 में देखने को मिलेंगी। Specially if I talk about UKPSC, आप सभी लोगों को पता होगा ukpsc का जो अपर पीसीएस 2024 है उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी देखने को मिलेगा, जिसमें आपका 150 मार्क्स का जनरल स्टडीज़ का प्रिलिमिनरी एग्जाम होता है। इसके अलावा आप देखेंगे यूकेएसआई की भर्ती परीक्षा भी आपकी 2024 में ही आपको रिटन एग्जाम देखने को मिलेगा, जिसका फिजिकल एग्जाम पहले होगा एंड बाद में इसकी रिटन परीक्षा होगी। इसके अलावा आबकारी का जो रिटन एग्जाम है वह भी आपको बहुत जल्दी यूकेएसएसएससी द्वारा देखने को मिलेगा। तो जो भी एस्पिरेंट्स इन सभी एग्जाम्स की तैयारी में लगे हुए हैं उन सबको अपनी तैयारी बिल्कुल भी नहीं छोड़नी है। एंड इसके अलावा जो अन्य वैकेंसीज आपको देखने को मिलेंगी वह है अपर निजी सचिव यानी कि एपीएस लोअर पीसीएस 2024 में भी आपको देखने को मिल सकता है ukpsc द्वारा। इसके अलावा आरओ एआरओ का जो प्रिलिमिनरी एग्जाम है वह ukpsc द्वारा 17 दिसंबर 2023 को आयोजित किया गया था। बट अन्य विभागों में जो आपके समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी की वैकेंसीज हैं उसके लिए भी आपको अराउंड 80 से नब-, 80 से 100 पोस्ट के अराउंड आपको इसी वर्ष 2024 में नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। एंड इसके अलावा आपका फॉरेस्ट रेंजर यानी कि F R O as well as logging officer, जो कि लॉगिंग ऑफिसर की पोस्ट होती है वो कहीं ना कहीं आपकी इक्विवेलेंट होती है आपकी A C F assistant conservator of forest के इक्विवेलेंट। तो यह भी जो आपके एग्जाम्स हैं यह सभी एग्जाम्स आपको निश्चित तौर पर 2024 में देखने को मिलेंगे। एंड इन सभी एग्जाम्स में आपका जीएस का पोर्शन अच्छा खासा पूछा जाएगा, जिसमें एक इंपॉर्टेंट पोर्शन जो आपका पूछा जाएगा और हमेशा पूछा जाता है, चाहे वह कोई भी एग्जाम ukpsc या uksssc का हो, वह है Uttarakhand census 2011। एंड इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के साथ में जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं 2011 सेंसस को लेके वह सभी प्रश्न डिस्कस करने वाला हूं। इस वीडियो को अगर आप लास्ट तक देख लेते हैं तो जितने भी सेंसस के क्वेश्चंस आपके आगामी परीक्षाओं में आएंगे उन सभी का करेक्ट आंसर आप मार्क करने में सक्षम होंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें एंड हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करें, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड एक बार यहाँ पर भी मैं आपको, अ, जो यूज़र नेम है अपने टेलीग्राम ग्रुप का वह बता देता हूँ, वह है ukpsc exams 2023। ऑलराइट, तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, जहां पे मैं सेंसस 2011 के उत्तराखंड के most important questions and ukpsc pattern पे मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस जो हैं उत्तराखंड के वो आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। तो लास्ट तक बने रहिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए एंड फेलो एस्पिरेंट्स के साथ भी शेयर करिए। चलिए देखते हैं पहला प्रश्न। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या घनत्व के संबंध में उत्तराखंड का भारत में क्या स्थान है? अब देखिए, जनसंख्या घनत्व यानी कि पॉपुलेशन डेंसिटी की यहाँ पे बात हो रही है। अगर हम नेशनल पॉपुलेशन डेंसिटी की बात करें 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग, तो वो है आपकी 382, ठीक है, इंडिया की 382 है। बट उत्तराखंड की क्या है? उत्तराखंड की आपको याद रखनी है 189। इस पे क्वेश्चन पूछा गया है एंड क्या पता फिर से पूछा जाए। अब यहाँ पे पूछा था उत्तराखंड का स्थान क्या है जनसंख्या घनत्व के देखते हुए, तो आंसर इसका हो जाएगा ट्वेंटी फिफ्थ, यानी कि ऑप्शन ए। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन टू पे। उत्तराखंड के निम्न जनपदों को उनकी साक्षरता प्रतिशत के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। आरोही क्रम यानी कि असेंडिंग ऑर्डर, छोटे से बड़ा, कम से ज़्यादा पॉपुलेशन की तरफ हमें अरेंज करना है। ऑप्शंस में बाद में आऊँगा, बट पहले आपको कुछ इंपॉर्टेंट जानकारियाँ दे देता हूँ साक्षरता दर से रिलेटेड, जिससे जितने भी क्वेश्चंस आपके लिटरेसी के ऊपर आए आप सभी का राइट आंसर अपने एग्जाम में मार्क कर पाए। देखिए उत्तराखंड की अगर रैंक देखें literacy wise as per census 2011 that is seventeenth। बिल्कुल नोट डाउन कर लें, जो भी मैं चीज़ें बता रहा हूँ साथ साथ नोट करते हुए चलें। जो लिटरेसी परसेंटेज है उत्तराखंड का दैट इज 78.82%, ठीक है, एक बार जरूर नोट डाउन कर लें, इस पे सेपरेटली क्वेश्चन आता है। 78.82% is the literacy percentage of Uttarakhand as per census 2011। Male literacy female literacy कितनी कितनी है? Female literacy is 70%, 70.00 and male literacy is 87.4%। तो 78.82 overall literacy rate, male 87.4, female 70%। ये आप याद कर लें, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Now considering the districts, maximum literate and minimum literate district कौन कौन सा है? मैक्सिमम आपका हो गया देहरादून, दून लिख देता हूँ यहाँ पे, एंड मिनिमम आ गया आपका यूएस नगर, ठीक है। ऐसी अगर मैं बात करूँ इंडिविजुअली फीमेल्स की मैं बात करूँ, फीमेल्स में मोस्ट लिटरेट आपका आ जाएगा Dehradun again, and minimum literacy कहाँ है आपकी? मिनिमम फीमेल लिटरेसी, इस पर भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है दोनों पे, maximum is in Doon and minimum is in Uttarkashi, तो इसको भी आप याद कर लें बहुत ध्यान से। अब देखिए मेल्स पे ऐसा क्वेश्चन अभी तक जहां तक मैंने क्वेश्चन देखे हैं ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, इसलिए maximum literacy amongst males is found in which district? Not Dehradun, but the answer is Rudraprayag. Very very important, ये नोट डाउन कर लें। And minimum literacy among the males is found in which district? That is Haridwar, जहाँ की पॉपुलेशन हमारी उत्तराखंड में हाईएस्ट है एज पर सेंसस 2011। तो जितने भी फैक्ट्स मैं आपको बता रहा हूँ इन सभी को नोट डाउन करते हुए चलें, आपको आगामी जितने भी क्वेश्चन हैं उनमें काफ़ी हद तक इससे मदद मिलेगी, जैसा कि आप देखेंगे आगे आगे जैसे हम इस वीडियो में बढ़ेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था निम्न जनपदों को उनकी साक्षरता प्रतिशत के अनुसार आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। मैंने सबसे पहले आपको बता दिया मैक्सिमम जो लिटरेट डिस्ट्रिक्ट है हमारा that is Dehradun and minimum is Udham Singh Nagar. अब मिनिमम उधम सिंह नगर है, फिर उसके बाद हमारा आता है हरिद्वार, मतलब सेकंड मिनिमम कौन सा है? हरिद्वार। तो एक ही ऑप्शन ऐसा है, hence your answer to this would be option B. Moving on to the next question, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड राज्य की जनसंख्या की वृद्धि दर, दशकीय वृद्धि दर यानी कि डेकेडल ग्रोथ रेट पर कितनी है? दिस इज 18.81%। अब इसी से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बता रहा हूँ, नोट डाउन कर लीजिए, बहुत बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। जब हम दशकीय वृद्धि दर की बात करते हैं यानी कि डेकेडल ग्रोथ रेट की बात करते हैं, तो इसमें मैक्सिमम डेकेडल ग्रोथ रेट जो हुई है उत्तराखंड की is in which district? US Nagar. And ये एक ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जहाँ की ट्राइबल पॉपुलेशन भी हाईएस्ट है, यानी कि tribal population of Uttarakhand is highest in which district? That is again US Nagar. तो maximum decadal growth rate US Nagar में। ऋणात्मक यानी कि नेगेटिव डेकेडल ग्रोथ रेट कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स में रही? दो डिस्ट्रिक्ट थे आपका, पौड़ी एंड अल्मोड़ा। सबसे कम कहाँ रही? सबसे ज़्यादा उधम सिंह नगर में, सबसे कम रही आपकी पौड़ी में, ठीक है। तो ये आ, ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो गए आपके डेकेडल ग्रोथ रेट को लेके। 18.81% is the decadal growth rate. जनसंख्या 2011 के अनुसार उत्तराखंड में सबसे कम जनघनत्व वाला जिला कौन सा है? यानी कि ये पूछ रहा है आपका मिनिमम पॉपुलेशन डेंसिटी वाला जिला कौन सा है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्या पता डायरेक्टली ये क्वेश्चन पूछा जाए आपकी आगामी आर ओ, आर ओ या ईओ परीक्षा में। Minimum population density is in your Uttarkashi district. Next, जनसंख्या रिपोर्ट 2011 के अनुसार उत्तराखंड के किस जिले में प्रति हजार पुरुष पर महिलाओं की संख्या सबसे अधिक है? देखो प्रति हजार पुरुष पर महिलाएं, यानी कि बात कर रहा है ये किसकी, आपकी लिंग, लिंग अनुपात की, यानी कि सेक्स रेशियो की यहाँ पे बात हो रही है। अब सेक्स रेशियो से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको यहाँ पे बता देता हूँ रिलेटेड। उत्तराखंड की जो अगर हम सेक्स रेशियो के बेसिस पे रैंक देखें एज पर सेंसस 2011 दैट इज थर्टींथ, ये याद रखना थर्टींथ रैंक है उत्तराखंड की सेक्स रेशियो के अकॉर्डिंग, ठीक है। सेक्स रेशियो ऑफ इंडिया कितना था? इंडिया का sex ratio as per census 2011 that was 943। Uttarakhand का कितना है? 20 ज़्यादा, यानी कि 963। ऐसे ही एक होता है सेक्स रेशियो, एक होता है child sex ratio, child sex ratio तो उत्तराखंड का चाइल्ड सेक्स रेशियो क्या है एज पर सेंसस 2011, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दिस इज 890, इसको भी याद कर लें आप लोग। ऑलराइट, तो एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, डिस्ट्रिक्ट की अगर हम बात कर लें, मैक्सिमम जो आपका लिंग अनुपात है, यानी कि maximum sex ratio is noticed in the district of Almora and this is per thousand females there are 1139 males maximum. अब मिनिमम कहाँ है? मिनिमम आप देख लेंगे, minimum is in Haridwar. Haridwar के बाद सेकंड मिनिमम का है? Dehradun, and then it is Udham Singh Nagar. इसी पे क्वेश्चन आया था अभी जब आपका एनवायरनमेंट सुपरवाइजर का पेपर हुआ, वहाँ पे हरिद्वार ऑप्शन में नहीं था, देहरादून और उधम सिंह नगर ऑप्शन में था। स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो गए, बहुत सारों ने उधम सिंह नगर आंसर मार्क कर दिया, बट नहीं, आंसर तब हो जाएगा आपका Dehradun. So minimum 3 districts as per sex ratio are Haridwar, then Dehradun, then Udham Singh Nagar. All right, so this is the sequence जो आपको याद करके एग्जाम में जाना है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तराखंड में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? That is Dehradun. उत्तराखंड में पुरुष साक्षरता ऊपर ही मैंने डिस्कस करी है अभी, 87.4, 78.82 ओवरऑल एंड 70% फॉर वुमेन। सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला this is again Dehradun which is option B. अभी ऊपर मैंने डिटेल में डिस्कस किया था। देश की आबादी कितना, कितना कितना प्रतिशत उत्तराखंड में निवास करता है? दिस इज 0.83%। महिला साक्षरता दिस इज 70%, ऑप्शन बी। गणना, जनगणना के अनुसार साक्षरता की दृष्टि से उत्तराखंड का देश में कौन सा स्थान है? देखिए साक्षरता की दृष्टि से अभी जब ऊपर डिटेल में आपको बता रहा था परसेंटेज वाइज तो बताया था 17, hence your answer is option A. सर्वाधिक एवं सबसे कम महिला साक्षरता वाले जिले, मैं सबसे कम बताया था Uttarkashi, maximum is Dehradun, hence your answer is option A. लिंग अनुपात की दृष्टि से क्या रैंक हो जाएगी? अभी ऊपर ही डिस्कस कर रहा था, this is thirteenth, very very important. 2011 के अनुसार किस जनपद में सबसे कम प्रतिशत शिक्षित है, यानी कि लिटरेसी सबसे कम कहाँ है? उधम सिंह नगर में। आबादी न्यूनतम है, यानी कि मिनिमम जो पॉपुलेशन है that is found in Rudraprayag, maximum is in Haridwar.
औसत साक्षरता दर, this is 78.82 which is option C. औसत जनसंख्या घनत्व 159 व्यक्ति वर्ग किलोमीटर था 2001 में, 2011 में कितना हो गया population density, this is 189। Maximum population density is, uh, noticed in Haridwar, whereas its minimum is observed in Uttarkashi. 2001 से 11 के दौरान नकारात्मक जनसंख्या वृद्धि कहाँ दर्ज करी गई? Decadal growth rate, negative decadal growth rate की बात कर रहा है, तो मैंने ऊपर भी बताया था Pauri Garhwal and your Almora. Next question, Uttarakhand राज्य के सर्वाधिक जनसंख्या 2011 वाले चार घटते क्रम में है, यानी कि डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाने maximum to minimum population as per census 2011। आप सभी को पता है जो है हमारा सबसे ज़्यादा तो हरिद्वार की है, मिनिमम रुद्रप्रयाग की है। तीन ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं, थ्री डिस्ट्रिक्ट्स आर सच जिनकी 10 लाख से ग्रेटर देन 10 लाख पॉपुलेशन है। एंड मैं आपको क्रम में ही बता रहा हूँ, एक सबसे पहले आता है आपका हरिद्वार, देन आता है देहरादून, देन आता है उधम सिंह नगर। यही तीन ऐसे डिस्ट्रिक्ट हैं जिनकी 10 लाख से ज़्यादा है। इस पर भी क्वेश्चन आ सकता है, जैसा कि आप आगे भी अभी देखेंगे। बट क्वेश्चन था आपको लगाना है डिसेंडिंग ऑर्डर में, then Haridwar, Dehradun, Udham Singh Nagar and Nainital. Hence your correct answer is option A. जनसंख्या वृद्धि दर ऋणात्मक रही, this is both Almora and Pauri, यहाँ पे अल्मोड़ा है, so answer would be option A. Uttarakhand का सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला ऑफकोर्स हरिद्वार। औसत लिंग अनुपात दिस इज 963, मैंने बताया शिशु लिंग अनुपात यानी कि चाइल्ड सेक्स रेशियो इज 890, इस पे भी क्वेश्चन आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले की जनसंख्या सबसे कम है? This is your Rudraprayag which is option A. ये बहुत एक इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही अच्छा क्वेश्चन मुझे लगता है, रक्षक के पेपर में पूछा गया था कुछ महीने पहले जो हुआ था उत्तराखंड में, ukpsc ने कराया था। I think this is one of the best question that has been asked on census so far. Question है 2011 की जन जनसंख्या के अनुसार उत्तराखंड की ग्रामीण शहरी जनसंख्या का प्रतिशत अनुपात है, दिस इज 69.76 एंड 30.24, ठीक है, ग्रामीण शहरी, this is the answer is option C. अब ये जो लास्ट क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ, दिस इज उत्तराखंड राज्य में जनगणना 2011 के संदर्भ में निम्नलिखित किस जिले की जनसंख्या 10 लाख से अधिक नहीं है? मैंने बताया तीन डिस्ट्रिक्ट्स की 10 लाख से ज़्यादा अधिक है, that is in sequence Haridwar, Dehradun, Udham Singh Nagar, ठीक है। तो यहाँ पे तीन तो ऑप्शंस हैं, जो option C, uh, your Nainital is the option जिसकी पॉपुलेशन 10 लाख से ज़्यादा नहीं है, this is 9 lakh something. So with that we come to the end of this video. Hope you like the video. मैंने मैक्सिमम फैक्ट्स आपके साथ जो इंपॉर्टेंट है from examination point of view वो डिस्कस कर लिए हैं। Do subscribe to our channel and इसी तरह की वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहेंगी, जिससे आपको आपके एग्जाम्स में काफ़ी फायदा मिलेगा। All right aspirants, all the best, keep learning.